प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। बीए पार्ट द्वितीय के द्वितीय प्रश्न पत्र भारतीय संस्कृति के मूल आधार के संबंध में आज हम बौद्ध धर्म के बारे में अध्ययन करेंगे। बौद्ध धर्म, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इसके संस्थापक महात्मा बुद्ध थे, जिनके जन्म के विषय में मुख्यतः तीन परंपराएं प्रचलित है। पहली है श्रीलंका एवं भारत में प्रचलित परंपरा, जिसके अनुसार उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ। चीन के कैंटन नगर में स्थित डोटर रिकॉर्ड के अनुसार पाँच सौ सड़सठ बीसी में इनका जन्म हुआ। तीसरी जो परंपरा है वो सिंगली ग्रंथों की परंपरा है। इसके अनुसार बुद्ध की जन्म तिथि 624 ईसा पूर्व ज्ञात है। उल्लेखनीय है कि भारत में बुद्ध का पच्चीस सौवां निर्वाण महोत्सव 1956 में इसी तिथि को आधार मानकर मनाया गया। बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था, जहां आज भी अशोक का एक स्तंभ स्थित है, जो रुमनदेई स्तंभ कहलाता है, जिसमें बुद्ध की जन्म की घटना का उल्लेख है। बुद्ध की जन्म स्थली होने के कारण यहाँ के लोगों के धार्मिक कर अर्थात बलि माफ कर दिया तथा भूमि कर, जिसे भाग कहा जाता था, घटाकर एक बटा आठ कर दिया। वे भिक्षु जिन्होंने बुद्ध के जन्म पर भविष्यवाणियां की थी, कोनिन एवं कालदेवल। बुद्ध का प्रारंभिक नाम सिद्धार्थ, पिता का नाम शुद्धोधन, माता का नाम महामाया था। बुद्ध के पिता शुद्धोधन शाक्य गणराज्य के प्रधान थे, जिसकी राजधानी कपिलवस्तु। शाक्य वंश से संबंधित होने के कारण ही बुद्ध को शाक्य मुनि के रूप में अभिहित किया गया है। गौतम इनका कुल नाम था, इसलिए ये गौतम बुद्ध के रूप में भी सुविज्ञ हैं। इनके जन्म के सातवें दिन इनकी माता महामाया का निधन हो गया। परिणाम स्वरूप इनका पालन इनकी भी माता महाप्रजापति गौतमी द्वारा किया गया। उल्लेखनीय है कि महाप्रजापति गौतमी को बौद्ध धर्म की प्रथम भिक्षुणी होने का गौरव प्राप्त है। सिद्धार्थ का विवाह 16 वर्ष की आयु में कोलीय गणराज्य की राजकुमारी यशोधरा के साथ हुआ था। कालांतर में इनके एक पुत्र भी उत्पन्न हुआ, जिनका नाम था राहुल, जिसका अर्थ था बंधन। वे दृश्य जिन्होंने सिद्धार्थ को गृह त्याग के लिए अनुप्रेरित किया, वृद्ध, रोगी, मृतक एवं संन्यासी। डीडी कोसाम्बी के अनुसार बुद्ध के गृह त्याग का कारण राजनैतिक था। उनके अनुसार रोहिणी नदी के जल के बंटवारे को लेकर शाक्य एवं कोलियों के बीच संभावित युद्ध अपने आप को दूर रखने के लिए उन्होंने संन्यास ले लिया। लेकिन बुद्ध के गृह त्याग का संभावित कारण उनका संवेदनशील होना था। घटनाएं तो निमित्त मात्र थी।
उनतीस वर्ष की आयु में सिद्धार्थ ने सत्य को जानने के लिए गृह त्याग किया। इन, इस घटना को बौद्ध साहित्य में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, जिसका शाब्दिक अर्थ है महान सत्य की खोज के लिए प्रयाण। बुद्ध के सारथी का नाम चन्ना था, जिसके साथ उन्होंने नगर का भ्रमण किया। बुद्ध के प्रिय अश्व का नाम कंटक था। वे भिक्षु जिन्होंने बुद्ध ने सर्वप्रथम ज्ञान प्राप्ति का प्रयास किया, जिनसे बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति का प्रयास किया, वे थे अलार कलाम एवं उदक रामपुत। धन्यवाद।